बिहार के उद्योग मंत्री शहनवाज हुसिन पहुचे दर्भंगा मसीन से माखाना तयार करने वाली फैक्टरी पहुचकर उद्मियों से की बात तयार माखाने को मोके पर खाकर की तारीफ दर्भंगा पहुचे बिहार सरकार के उद्योग मंत्री शहनवाज हुसिन ने दर्भंगा के सारा मोहनपूर में चल रहे माखाना उद्योग में जाकर के देखा मंत्री शहनवाज हुसिन माखाना को मसीन से तयार होता देखा है रान हो गए मंतरी ने करीब आदे घंटे तक इस माखाना फैक्टरी में अपना समय गुजारा और पूरे फैक्टरी में घुम घुम कर वारिकी से सभी चीजों को देखा और समझा मखाना कारोबार में लगे उद्मी भानूफ शराबगी ने मंत्री को पूरे कारोबार के बारे में बताया साथ ही उससे जूरी समस्याओं से भी अबगत कराया मंत्री ने पूरा समय दे कर न सिर्प उद्मियों से बात की बलकि वह काम कर रहे है मजदुर से भी बात की और यह जानने का परियास किया कि वे इस काम को कितना करकर गये रिए खुश है और इससे कितना अम्दणी होता हैं मंत्री जी घुमते भुमते मसीन में तयार हो रहे माखाना का भी स्वाध चकहा और परसंसा भी करते रहें मंत्री ने इस मौके पर उद्मी से जो है यहां पहुँच कर मसीन तयार होरे माखाना के बारे में भी जाना और पुरानी परंपरा को भी देखा वहीं मेडिया से बात करते हुए मंत्री सहनवाज हुसे ने बताया कि माखाना ना सिर्फ बिहार की त तस्वीर बदल सकती है मखाना भी हार के मिथलांचल के बरे हिस्से में होता है और या मखाना देश दुनिया में जाता है ऐसे में इसमें न स्रिप पुरोजगार के साधन है बलकि अमदनी का भी एक बराजरिया है वहें मंतरी शाहनवाज हुसेन ने एक किलो उधारी मखाना लेकर चले गए और बिधायक संजे स्तराबगी को इसका पैसा देने के लिए कह दिये लेकिन मंतरी जी को यह माखाना बहुत ही अच्छा लगा और कुरकर्या स्वाध होने की बज़़ा से वह एक किलो उधारी माखाना लेकर यहां से चले गए यह तो मैंने खुदी एमेजन से खरीदवाया था और मुझे खुशी हुई मैं तो चाहता हूं कि दर्भंगा का प्रड़क्ट है हवाई जहाज में भी कोई खोले तो मखायो खाए और इसमें बहुत अच्छी बात यह है कि यह बिना फ्लेवर का भी है कई लोगों को नमक ज्यादे खाने से दिक्कत है कई लोगों को फ्लेवर से दिक्कत है एकदम शुद है सैकरों लोगों को रोजगार मिल ला है अब जब यहां इनकी और मशीन आएगी जिसको उद्गाटन के अफसर पर मैं आऊंगा तब मैं कह सकूंगा कि पूरे इंडिया नहीं वर्ल्ड वाइड मखाना का जो सबसे बड़ा काम है वो दर्भंगा की सरजमी से शुरू हो गए ऐसे भी दर्भंगा में बहुत दम है एरपोर्ट बनने के बाद दर्भंगा को पंख लग गए हैं और टेक्स्टाइल और फूड प दर्भंगा हब बनेगा और मखाना के सेक्टर में जब पढ़े लिखे नौजवान जो सिंधिया स्कूल का टॉपर लड़का है वो मखाना बना रहा है अपने आपने बड़ी बात है तो जो नौजवान है जो उद्धोग में ध्यान दे सकते हैं उद्धोग लगा सकते हैं पूरे बिहार की पहचान बन सकते हैं वो इस काम को कर रहे हैं इसलिए हम लोगों ने तैय किया है कि जो हमारी सरकार नित्विश कुमार जी के नितृत में है वो उद्धोग को बढ़ावा देगी पूरे बिहार की नहीं मखाना देश की तस्वीर बढ़ Cambodia आ रहा है healthy food है मखाना कूरे दुनिया में खाये जा रहा है अर वो दर्भंगा का मखाना है किसानों को भी ठाय है मजदूरों का भी ठाय है जो उद्धोग लघा रहे हैं उनको भी ठाय है बिहार की Economic का भी technically अभी ठ पेश्टा भी फाइदा है ताजा ताजा मिला है तुरंट उठा के खाए है थोड़ा विधायक जी लोगों को भी दिये हैं खाने को कुड़ कुड़ा है बहुत मज़ा आया है खाने में एक पैकट ले भी जा रहे हैं पैसा नहीं है जेब में लेकिन उधार में एक पैकट सरागवी जी पेमेंट करेंगे नेताओं को नहीं देना है मखाना फ्री में